नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आप लोगों को अब्गुआ अवास योजना के लेकर के एक बड़ी अपडेट आई है बड़ी अपडेट मेंसे भी 4-5 अपडेट हैं वो अपडेट को हम फूरी विश्टार से चर्शाय करने वाले हैं दोस्तों इससे पहले अधिया आप इस चैनल पर पहली बार आये हैं और अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लें लगातार अबवा अवास योजना या फिर सरकारी अन योजना को जानने के लिए तो दोस्तों आईए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अबवा अवास योजना कच्चे घर में रहने वाले हर जहारखंडी को पक्का मकान वह भी रसोई घर युक तीन कमरे का मकान मतलब यह तो आपको पहले सी भी पता है कि आप लोगों को जो अबवा आवास मिलेगा उसमें तीन कमरे का मकान होगा और साथी साथ आप लोगों को रसोई घर जो है उसी में कमबाइन रहेगा मतलब अलग से नहीं बनानी, मतलब साते इसाथ प्रसोई घर की भी विवस्ता उसी में किया गया है यह हो गई, कोई जोररी बाते नहीं, अब जोररी बातों पर हम आती है मुख मंतरी हैमन स्वरे जारखन के जन जन के आर्मान पूरे करने के लिए कृत संकल्प है उसके परियासों से अच्छे परिनाम देखने को मिल रहे हैं लोगों में सरकार के पती भरोसे भी बढ़ने लगा है मुख मंतरी हैमन स्वरे जारखन के गरीब तर्था आर्थिक उल्प से कमजोर वर के आईसे लोग गिन के पास अपना स्वयम का पक्का माकान नहीं है या फिर उसके बेघर है उसके लिए जारखन अबुआ अवासयोजना के तहत तीन कमरे वाला वह भी रसोई घर युक्त पक का आवास उपलब कराने का काम किया है मुख मंतरी हैमन स्वरे ने पंगरों अगस 2023 को जंडो तोलन के बाद इसकी घोसना की थी सीम ने अगले दो वर्स में लगभग पंगरों हजार करोड से जाएदा खर्च कर राज की सरकार की नित्यी पंग लोगों को आवास उपलब कराने में मजबूत इरादे से साथ काम कर रही है 2023 में दो लाख लोगों को अबवा अवास उजना दिये हैं मतलब 2023 तक अभी तक दो लाख अबवा अवास उजना मिल चुके हैं उसकी स्विकृति भी हो गई और लगभग लगभग आप लोगों को भी पता होगा कि फाइनल स्टरेज तक पहुची गई हैं जैसा कि आपको पाउड़त होगा मैंने कई बार बताया था कि पांच तारीक तक जो पांच तारीक हम लोगों का पास हो गया उसी में उसका कहना था कि सभी का गिरह परवेश करा देना है लेकिन ये अलग बात है कि सरकार अभी अभी इस मुद्दे से भटक रही है और काम आप लोगों को देख सकते हैं कि आप लोगों को अब्वा अवास योजना की तिसरी किस्त नहीं मिल रही है फिर इसमें ये कहा जा रहा है दोज़ार तैस्ट चोविस में इस योजना पर राज सरकार ने बारोसो च्छासी करोड रुपीए खर्च कर रही है अब्वा अवास योजना के तहद तीन कमडे के मकान के लिए परती अवास राज सरकार दो लाख रुपीए लाभुकों को दे रही है जो आप लोगों को अब्वा अवास योजना मिल रहा है उसमें जिससा कि आपको पहले से भी बता होगा कि दो लाख इसमें मिलते हैं और पचीस हजार जो है वो मंदरेगा के अलग से मिलते हैं जिसमें से कि आप अपना सोचायले को भी बनवा सकते हैं ता फिर अन्य जो भी ज़रोतिकी सामान होंगे वो आप बना सकते हैं यहाँ पर हम एव चीज़ों को देख लेते हैं वो भी दोहजर पचीस हबीस की सरकार की क्या टार्गेट है उसको भी एक्सन में अगर जेते हैं तो फिर उसका काम हो पाएगा वरना फिर यह जो चीज़ें हैं वो धरा की धरारा जाएगा फिलहाल जो हमने उपका अभी ज़र्रत की बाते हैं वो अभुगा आवास की जगर तीसरी किस्त मिल जाती तो हम लोगों के लिए यह बड़ी बात होती लेकिन अभी यह हो नहीं पा रही है फिर इसमें लिखा गया वितियवर 2016 में परधानमंदी आवास योजना गरामीन केंद सरकार ने नए आवासियों के सुनकिति नहीं दी थी इसको लेकर राज और केंद सरकार के वीच में कई बार बाचित भी होगी थी राज सरकार के बा बनाए जाने का लक्ष सरकार ने रखा है रखा है मतलब यह कि 2025-26 तक आप लोगों को फिर से अड़ाय लाक मिलने वाले हैं लेकिन इसका आमको बेनेफिट नजर नहीं आ रहा है क्योंकि आभी धूरे होगे में मेरे से तो आप लोगों को पता होगा कि अभी तब तो तिसर प्रिट नहीं हुए है और फिर सरकार आपके द्वार कारिकरम ने फिर से एक नया आवास के लिश्ट जारी कर दिया है फिर यहां पर आप देख सकते हैं स्वचाले के लिए भी मिलेंगे आर्थीक मदद आवास योजिना के तर जिस लाभुकों के नाम पर स्वचाले निर् करने का प्रावधान किया है मतलब कुल मिला के आप यह चीज़ें यह भी जान लेजिए कि आप लोगों को पहले से ही दो लाख रुपी आवास के लिए मिलने वाले हैं बारो हजार रुपी आपको सोचाले के लिए मिलने वाले हैं और पचीस अजार जो मंडरेगा के लिए मिलने वाले हैं बतलब पिल बिलाके आप इस चीजों को देख सकते हैं कि आपको अच्छे खासे रकम देखने को मिल जाएंगे तो इसमें वैसी कोई बड़ी अबेट नहीं है इसमें वही सारे चीजें बताया जिया कि आपको जो दो लाख रुपीये मिलेंगे आवास के लाख रोजनी किस्त मिलेंगे अब वह आवास रोजना स्रुकरिति मिलते हैं पहले किस्त जो है आप लोगो को तीस हजार रुपिये मिलने वाले हैं फिर इसकी दूसरी किस्त के रुप में आप पक्चास ज़ार रुपिये मिलनें वाले हैं wherever c ItaliaG Tut आप लोगों को 20,000 रुपे दिये जाते हैं, तो यह रहा टोटल आप लोगों को कि 4 किस तरह से मिलने वाल हैं, वो ही चीज़ें आपने जान लिए, अब यहाँ पर आप एक चीज़ों को ये भी देख सकते हैं, कि आप लोगों को 2023 में आवरास की सिर्कृति हुई थी, वो कौ कुटी को देख सकते हैं, 3887 है, पुर्भी सिंग्भूं को आप देख सकते हैं, 8138 है, फिर वही पर आप पलामू को देख सकते हैं, 13681 आया हुआ है, गर्वा को भी देख सकते हैं, बहुत सारा आया हुआ हुआ है, उसी तरह फिलहार हम एक लाश्ट देख लेते हैं, अप 2023 में वो आपके सामने ये आकड़ा रहता है जिसका आप अफ्रिन शॉट भी ले करके आप आराम से या फिर वीडियो को पाउस करके आप इसे अच्छी तरह से लिष्ट को अपना चेक कर पाएंगे आप जिस भी डिक्ष्टिक से होएंगे वहां के आप लिष्ट को चेक कर प परथम चड़ में दो लख आवास निर्भान की सुउखिणि दी गई है आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वाय कारिक्रम जिये दौरान लाखों आवास हैं तो आवेदर प्रात हुए थैं राज सरकार प्रात आवेदर पर आथार आवास की निर्भान की परक्रिय कर जल्द ही आवेदलों की स्विकर्थी मिलने की संभावना है मतलब तो टार्गेट पुरा रखा गया था आठ लाक आवास का उसमें से 2022 तेस में भी आप लोगों को दो लाक मिले थे फिर आप लोगों को तेस 24 में भी आप लोगों के सामने नहीं हुआ है तो वो भी जब आएगा तो आप लोगों के सामने रख देंगे ताकि आपको भी ये चीज़ें जान जाओगे उसके बारे हम उसके बाद अभी में एक और नया हाइलार की तरफ बढ़ते हैं जो कि हमारे लिए जानना बहुत ही ज़रूरी है नया लक्ष 25 लाख आवास ग्रामिनों के वैस्था होगी मजबूत मतलब अब जो इसे बढ़ा करके 25 लाख आवास देने की टार्गेट रखा है 20 लाख लोगों को आवास योजना का लाब देने के लिए नया लक्ष सरकार ने रखा है यह लक्ष 2076 में पुरक्टिया जाना है पुर्व में 8.5 लोगों को आवास लक्ष रखा गया था हैमन सोर ने केबिनेट में बेठा क्में पुल आवास योजना के तह तीन कमरों का पक्का मकान स्विक्रती मिले थी जिसका आखार 31 वर्ग मीटर का होगा लेकिन आपकी सरकार आपके द्वार कारेकरम में रिकोड आवेदिकों के आने के बाद सरकार ने अवास योजना का लक्ष 8 लक्ष से बढ़ाकर अभी 25 लाग कर दिया गया है अब सरकार इस योजना का इस लच्ट को बहानिक पर विचार कर रहे क्योंकि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कारकुन में 60 लाख से अधिक आवेदन केवल आवास योजना के लिए आए है सरकार ने कहा है कि सभी आवेदकों का विचार किया जाएगा किसी को आसा विहिन नहीं किया जाएगा मतलब ये कि जिन जिन लोगों ने 25 वाख आवास की जो टार्गेट रखा गया है 2077 तो उसमें सभी को आवास मिलने लगेगा लेकिन देखनी वाली बात ये होगी कि आप सच में योग हैं तो आप लोगों को मिल जाएगा और ये सरकार का लक्ष भी रखा गया है लेकिन आप देखा जाएगा ये कि क्या होगा फिरहाल हम लोगों के लिए आप दो आवास उत्रा कि तीसरी किस्त नहीं मिल रही वहीं हमको सरकार से नाराजगी भी है और जाहिर सा बात है कि आप लोग भी उन चीज़ों से नाराज़ है कि कम से कम जो भी चीज़ें आप कर रहे हो उसको बकायदा पूरी तरह से कम प्लिट करो क्योंकि तीसरी किस्त नहीं मिला है अवास पूर नहीं हुआ है फिर से नया टार्गेट की बातें कर रहे है सरकार तो यह सही नहीं है यह नहीं है कि हम सकार के बिरोध में काम कर रहे है लेकिन बात यह है कि जो आप टार्गेट रखे हो इस टार्गेट को आप एचीव नहीं कर पा रहे हो तो दोस्तों हमारे पास यही सारी जानता है थी जो कि मैंने आपके साथ साजा किया उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपके लिए यूजफुल साबित हुआ अब यूजफुल साबित होता है न तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि जो भीर की लेटेस्ट अप्रेट होंगे वो हम आपके सबसे पहले पहुचा सके तो दोस्तों आज के लिए नहीं फिर मिलते हैं अन्व किसी वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद आपके दिन सुब